Hello guys, welcome to Cricket Talk channel. तो आज हम इंग्लैंड और इंडिया के बीच जो टेस्ट सीरीज हुआ था उसका आज हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो स्कोर लाइन मैं एक बार बता दूं तो टू वन है स्कोर लाइन और पांचवी टेस्ट मैच हुई नहीं और पहली टेस्ट मैच ड्रॉ हुई और दूसरी टेस्ट मैच और चौथी टेस्ट मैच इंडिया ने जीती और पांचवी टेस्ट और तीसरी टेस्ट मैच इंग्लैंड ने जीती और पांचवी test match Covid nineteen pandemic की वजह से कैंसिल कर दी गई।
तो जो ये पांचवी मैच हुई है वो कौन जीता, आपको क्या लगता है? ये जो पांचवी मैच हुई है तो शायद से ये मैच इंग्लैंड भी जीत सकता था और इंडिया भी जीत सकता था। तो मेरे को तो क्या लग रहा था कि इंग्लैंड जीत सकती है, पर इंग्लैंड अब अब लोगों को लोगों लोगों का कहना था ओवल की जीत के बाद कि इंग्लैंड ये मैच जीत नहीं सकती, इंडिया थ्री वन से जीतेगी।
सारे रिजल्ट्स पॉसिबल थे।
ऐसा तो है, कुछ बात ही नहीं है। अगर सेकेंड मैच इंडिया जीतती है लॉर्ड्स पे और फिर इंडिया जीतती है, फिर इंडिया हारती है, तो one one two one two हो सकता था। तो वैसे इंडिया और इंग्लैंड की जो ये सीरीज हुई है ये टू टू पे समाप्त हो सकती थी। तो आप ऐसा नहीं कह सकते कि इंडिया ने ये सीरीज जीत ली है।
बिल्कुल ऐसा हम नहीं कह सकते, लेकिन अब आईसीसी को ईसीबी ने जो लेटर लिखा है कि अब आईसीसी को बोला है कि आप निर्णय लो कि क्या है स्कोर लाइन सीरीज़ का, तो शायद हमें टेस्ट मैच नहीं दिखेगा पांचों टेस्ट मैच। और ईसीबी के जो सी सीईओ है उन्होंने कहा कि जो अगर टेस्ट मैच हुआ अगले समर में तो भी वो एक वन ऑफ टेस्ट हुआ जा, गिना जाएगा और ये सीरीज़ का पांचों टेस्ट मैच नहीं गिना जाएगा।
देखिए, ऐसी कुछ बात नहीं है कि वो होना नहीं चाहिए था, पर अब हो नहीं सकता तो ये बात भी अलग है कि शायद से वो कॉन्फिडेंस, वो फॉर्म सब अब चेंज हो सकते हैं, उस टाइम टीम भी चेंज हो जाए।
बिल्कुल, शायद Jofra Archer, Ben Stokes, Stuart Broad सारे कमबैक कर ले तो इंडियन टीम के लिए ज़्यादा हार्ड हार्ड भी हो सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल। और ये सीरीज बहुत इजी नहीं, इजी रही, इजी टीम थी इंग्लैंड की, फुल स्ट्रेंथ स्क्वाड नहीं थी जो होनी चाहिए थी। मेरे को मैं मैं पर्सनली चाहता था कि Ben Stokes, Jofra Archer, Stuart Broad ये सब होने चाहिए थे। स्टुअर्ट ब्रॉड तो थे पर वो इंजरी की वजह से नहीं खेलने पाए।
पहले टेस्ट मैच में ही थे,
शायद से अगर सारे प्लेयर्स होते तो बहुत मजा आता और शायद से स्कोर्स कुछ अलग भी हो सकते थे और और भी स्कोर्स कुछ अलग हो सकते दोनों साइड से। ऐसा नहीं कि इंडिया ही जीतती, इंग्लैंड ही हारती।
शायद इंडिया फोर ज़ीरो भी हो सकती थी या फिर इंग्लैंड भी फोर ज़ीरो हो सकती थी।
क्योंकि जब पिछली बार इंडिया आई थी 2018 में, तब इंडिया ने इंडिया बहुत बुरी तरह से हर, हारा था इंग्लैंड के सामने, और तब सारे प्लेयर्स फुल स्ट्रेंथ स्क्वाड थी I think.
बिल्कुल फोर वन से हारा था इंडिया ने। दोनों टीम की फुल स्ट्रेंथ स्क्वाड थी और सब।
बिल्कुल, तो मेरे को लगता है अगर फुल स्ट्रेंथ स्क्वाड होती तो रिजल्ट्स अलग होते।
और हमने देखा कि क्रिस वोक्स भी पहले ती, तीन टेस्ट मैच में अवेलेबल नहीं थे और चौथे टेस्ट मैच में उन्होंने कम बैक किया और उस, उन, उसमें उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था क्रिस वोक्स ने।
बिल्कुल, क्रिस वोक्स तो बहुत ही अच्छा खेल रहे थे, जैसे फोर्थ मैच में लग रहा था जैसे कि वो पहले तीनों मैच खेले हो ऐसा लग रहा था। जब क्रिस वोक्स ने वो फोर्थ मैच में जो बहुत खतरनाक बॉलिंग की थी तो ऐसा लग रहा था कि वो फॉर्म में ही है, पहले तीनों मैचेस से वो लग, लगातार बॉलिंग कर रहे हैं ऐसा लग रहा था, वो फ्लो लग रहा था उन, उनके बॉलिंग में।
और
अगर शायद से वो पहले तीन मैच में होते तो इंडिया को और मुश्किल हो सकता था वो जो लॉर्ड्स की मैच थी उसमें जीतने के लिए।
बिल्कुल। बिल्कुल। और अगर हम देखें कि ऑली रॉबिन्सन उन्होंने बहुत अच्छी प्रदर्शन की है और बहुत सबसे ज़्यादा विकेट्स भी उन्होंने लिए ये टेस्ट सीरीज़ में। बुमराह सेकंड है और ऑली रॉबिन्सन सबसे ज़्यादा विकेट्स लिए उन्होंने।
ऑली रॉबिन्सन एक नया स्टार है इंग्लैंड के लिए जो आ, आगे टाइम में बहुत अच्छी बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं। ऑली रॉबिन्सन ने इस बार ही नहीं जो अभी इंग्लैंड और न्यूजीलैंड की जो मैच हुई थी दो test match practice test match हुए थे जिसको डब्ल्यूटीसी साइकिल में नहीं गिना गया था उसमें भी ऑली रॉबिन्सन ने बहुत अच्छी गेंदबाजी की थी।
शायद सात विकेट लिए थे उन्होंने दोनों इनिंग्स मिलके।
बिल्कुल। तो शायद से ऑली फिर वो सब बैन वैन हुआ पर फिर से अब वो आए हैं तो उन्होंने वो बहुत अच्छा फ्लो पकड़ा है और वो बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं।
बिल्कुल।
जो एक प्लेयर से एक्सपेक्टेड होता है उससे अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं ऑली रॉबिन्सन।
और दो फाइव विकेट हॉल लिए उन्होंने ये सीरीज़ में और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे थे। और जेम्स एंडरसन जो कि उनके लीड बॉलर जो लीड हम कहते हैं, जैसे बुमराह इंडियन टीम के पेस अटैक पेस अटैक के जो बुमराह है, सबसे हाईएस्ट जो लीड लीड बॉलर है, वैसे जेम्स एंडरसन इंग्लैंड की टीम के तो वैसे लग नहीं रहा था कि जेम्स एंडरसन इतने भी स्टार्टिंग में ही बहुत अच्छे लगे थे पहले दो टेस्ट मैच में, तीसरे टेस्ट मैच में भी अच्छे दिखे थे, उनके बदौलत ही उन्होंने स्टार्टिंग में दो विकेट जल्दी ले ली, इसलिए दो तीन विकेट लिए, इसलिए जेम्स एंडरसन ने जीता दिया था।
बिल्कुल उतना भी अच्छा प्रदर्शन बाद बाद में नहीं किया लास्ट लास्ट में। देखिए अब जेम्स एंडरसन
फिर ओली रॉबिन्सन लेकिन ज़्यादा अच्छे लगे थे जेम्स एंडरसन से भी।
देखिए जेम्स एंडरसन का अब वो एज हो गया है फोर्टी फोर्टी हो गया है उनका एज थर्टी नाइन हुआ है।
थर्टी नाइन हुआ है।
अब थर्टी नाइन के एज में उतना वो स्ट्रेंथ के साथ बॉलिंग नहीं कर सकते। स्विंग होता है पर उतनी स्पीड नहीं होती जो पहले वो स्पीड थी और स्पीड और स्विंग जो दोनों थी, अब वो उतनी नहीं हो रही।
पहले भी इतनी इतनी स्पीड नहीं थी उनकी, ऐसे वन थर्टी फाइव के आसपास ही उन, वो डालते थे।
तो भी वो जो होता है वो,
और अभी भी हमने देखा कभी कभी एकदम रेयरली वो वन फोर्टी टच कर सक, कर पाते हैं, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली वो वन थर्टीज में ही होते हैं और बहुत थकते हुए दिखते हैं हमें।
पर वो थक, पर वो पर वो जल्दी थक जाते होंगे ऐसा मेरे को लगता है।
और उन, उन्होंने कंफर्म कर दिया कि वो अवेलेबल होंगे अभी जो एशेज होने वाले उसमें भी वो अवेलेबल होंगे। और उन्हें उन्होंने कहा है कि अगली समर में भी मैं क्यों नहीं खेलूँगा, मैं खेलूँगा। तो हम शायद ट्वेंटी ट्वेंटी टू में जो समर होने वाला है, अगर इंडिया के साथ एक टेस्ट मैच हो गया तो उसमें भी हम देख सकते हैं उनको।
बिल्कुल शायद से ये डब्ल्यूटीसी साइकिल खेल के वो रिटायरमेंट अनाउंस कर सकते हैं।
बिल्कुल। पंद्रह विकेट लिया जेम्स एंडरसन ने ये सीरीज में, जो तीसरे हाईएस्ट है।
तो बिल्कुल तो टॉप रन स्कोरर है जो रूट नो डाउट उन्होंने बहुत ही अच्छी बैटिंग की है।
बिल्कुल।
सबसे अच्छी बैटिंग की है इन्होंने, उन्होंने इस सीरीज़ में।
बिल्कुल।
मैं बहुत इम्प्रेस हो गया हूँ जो रूट के बैटिंग से।
फाइव
मेरे को लग रहा था कि उनको फैब फोर में नहीं रहना चाहिए, क्योंकि उतना वो अच्छी बैटिंग नहीं करते। पर इस सीरीज़ से उन्होंने फिर से एक बार प्रूव कर दिया कि वो क्यों फैब फोर में है।
बिल्कुल। और तीन सेंचुरी उन्होंने लगाई चार में से, और पहले तीनों टेस्ट मैच में उन्होंने एक एक सेंचुरी मारी थी, और दूसरे टेस्ट मैच में वो नॉट आउट थे वन एटी पे, जब बुमराह और एंडरसन का जो ये हुआ था थोड़ा
बहुत ही अच्छी बैटिंग की है जो रूट ने।
बिल्कुल।
और फिर दूसरे नंबर पे कौन है? रोहित शर्मा।
रोहित शर्मा है।
रोहित शर्मा ने फ़र्स्ट टेस्ट फ़र्स्ट टेस्ट से ही वो कंसिस्टेंसी रखी है। उन्होंने ज़्यादा एक ही दो बड़ी इनिंग्स खेली है आई थिंक और एक फिफ्टी भी मारी है, पर वो दो ज़्यादा बड़ी इनिंग्स थी एटी एटी प्लस बिल्कुल।
एक एटी थ्री कुछ थे और एक वन ट्वेंटी सेवन के उन्होंने।
पर बाकी उन्होंने उतनी अच्छी बड़ी इनिंग्स नहीं खेली है, पर उनकी कंसिस्टेंसी बहुत थी। हर इनिंग्स बहुत
ऑलमोस्ट हर एक मैच में वो सौ सौ गेंदे खेल रहे थे, बहुत अच्छे खेल रहे थे और और थोड़ा टा, बहुत टाइम बिता रहे थे विकेट पे, इसलिए उन्होंने सबसे ज़्यादा रन्स भी बनाए इंडियन टीम के लिए ये सीरीज़ में।
बिल्कुल, बहुत
और उन्होंने भी कहा कि मेरा यही एम था कि मुझे रन्स नहीं बनाना है, मुझे जितना होता है उतना टाइम बिताना है पिच पे और ज़्यादा से ज़्यादा बॉल बॉलें खेलने हैं।
बहुत ही अच्छी बल्लेबाजी की है इधर रोहित शर्मा ने। किसने नंबर पे कौन है फिर?
शायद के राहुल है तीन सौ से ज़्यादा।
के राहुल ने भी जो पहले फ़र्स्ट मैच में भी बहुत अच्छी बैटिंग की थी, जो 80 रन बनाए थे, फिर सेकंड मैच में भी, सेकंड मैच में तो उनकी सेंचुरी आ गई।
बिल्कुल लॉर्ड्स लॉर्ड्स हंड्रेड वो भी।
तो स्टार्टिंग में तो वो बिल्कुल बहुत बड़ा हंड्रेड होता है ये लॉर्ड्स हंड्रेड। तो बहुत ही अच्छा अचीवमेंट है इंडिया के लिए कि एक और अच्छा ओपनर मिल गया है टेस्ट में। और वो के राहुल तो थे ही, पर अब उनका 2018 में उतना अच्छा फॉर्म नहीं था, पर अब के राहुल का वो फॉर्म भी आ गया है।
और वेस्ट इंडीज़ के टूर के बाद उन, उनको ड्रॉप कर दिया था और रोहित शर्मा को कम बैक करवाया गया था साउथ अफ्रीका के खिलाफ सीरीज़ में। और तब से रोहित शर्मा ने कंसिस्टेंटली बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है और रोहित शर्मा की अब स्पॉट पक्का हो गया है ओपनिंग में। और बाद में शुभमन गिल भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करते थे ओपनिंग में, लेकिन इंग्लैंड के सामने जो होम सीरीज़ थे उसमें उन्हें इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया था शुभमन गिल ने।
मेरा एक क्वेश्चन है बहुत बड़ा, मेरा सब बहुत एक बड़ा प्रश्न है जो शायद से सबको हो सकता है कि अगर अब अगर के राहुल डब्ल्यूटीसी साइकिल में डब्ल्यूटीसी फाइनल में होते, क्या इंडिया वो फाइनल जीत सकता था? अगर के राहुल हो सक होते थे तो।
जीत भी सकते थे और लेकिन ये भी रिज़ल्ट भी आ सकता था। लेकिन ऐसा हम नहीं कह सकते कि वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप, क्योंकि तब वो उसमें फिफ्टीन मैन स्क्वाड में भी नहीं थे वो।
क्या क्या शुभमन गिल को फिर से एक बार टीम में जगह मिलेगी अगर के राहुल के राहुल तो अच्छा खेल रहे, क्या के राहुल की जगह फिर से एक बार जगह मिल जाएगी शुभमन गिल को?
देखिए अब जो अब इंडिया की जो अगली टेस्ट सीरीज़ है वो न्यूजीलैंड के सामने इंडिया में ही है और मुझे लगता है यही स्क्वाड अभी जो टीम प्लेइंग इलेवन जो थी उसमें से शायद एक दो पेसर कम कर दिया जाए और अक्षर पटेल और अश्विन और जडेजा तीनों एक साथ खेल ले इंडिया में न्यूजीलैंड के सामने और शायद दो पेसर्स के साथ इंडिया जाए। और रहाणे को दो टेस्ट मैच का और चांस देना चाहिए मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि वो इतने टाइम से खेले रहाणे तो
देखिए रहाणे रहाणे तो एक सीरीज ही डिजर्व करते हैं मेरे ख्याल से तो।
बिल्कुल जो न्यूजीलैंड के सामने न्यूजीलैंड के सामने आप दो टेस्ट मैच की सीरीज़ है उस वो दोनों खेलने चाहिए।
एक एक सीरीज तो दे दो,
अगर उसमें अगर परफॉर्मेंस नहीं आया तो हम ऐसा कर ऐसा कर सकते हैं कि के राहुल को मिडल ऑर्डर में और शुभमन गिल को ओपनिंग कर सकते हैं, करवा सकते हैं, लेकिन या फिर
शायद से वही प्लान हो। और रहाणे को बस बोल रहे हैं वो बैटिंग कोच, पर बहुत बार ऐसा बोलते हैं लोग, फिर बाद में वो निकाल भी देते हैं और वो बोलते हैं कि इंजरी और बहुत कुछ नकली रीजंस बताते हैं, ऐसा नहीं बोलते कि ड्रॉप कर दिया है।
बिल्कुल, और अभी शिखर धवन को भी ड्रॉप किया तब ये कहा गया कि शिखर धवन को रेस्ट कर रेस्ट करवा गया है।
कुछ भी, अगर वर्ल्ड कप में नहीं खिलाया तो क्या फ़ायदा?
तो सबको सबको सारे प्लेयर्स वर्ल्ड कप खेलने के लिए खेलते हैं और उनको रेस्ट करवा दिया।
तो क्या फ़ायदा अगर वर्ल्ड कप में भी आपका प्लेयर रेस्ट ही करते बेटा तो क्या फ़ायदा?
आप सीधे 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 आप बात नहीं कर सकते कि उनको ड्रॉप कर दिया गया।
बिल्कुल, अगर ड्रॉप कर रहे हैं तो ड्रॉप कर दिया, ऐसा बोल दीजिए। और सात महीने पहले अजिंक्य रहाणे को कैप्टन बनाने को बोल रहे थे जो लोग, आज वही लोग बोल रहे हैं कि अजिंक्य रहाणे को ड्रॉप कर दो।
बिल्कुल। बिल्कुल। आठ महीने पहले।
आठ महीने पहले।
तो अगर रहाणे का फॉर्म इतना अच्छा नहीं हुआ न्यूजीलैंड के सामने सीरीज़ में भी तो मुझे लगता है कि रहाणे को ड्रॉप कर दिया जाएगा। और मे बी के राहुल को मिडल ऑर्डर या फिर हनुमा विहारी को या फिर सूर्य कुमार यादव को भी हम देखेंगे।
बिल्कुल शायद कर दिया जाएगा। हनुमा विहारी और सूर्य कुमार यादव को दो चांस देना चाहिए, ऐसा लगता है मेरे को।
बिल्कुल, हनुमा विहारी छः महीने से इधर है। जब से आईपीएल शुरू हुआ है, आईपीएल ट्वेंटी ट्वेंटी वन जब स्टार्ट हुआ था, तब से वो इंग्लैंड में काउंटी खेल रहे थे और उसके बाद चार टेस्ट एक भी मैच नहीं खेले। तो थोड़ा उनको भी बुरा लगा होगा कि एक भी मैच नहीं खेला मैं पूरा टाइम।
बिल्कुल बुरा तो लगता है कि एक मैच को भी नहीं दिया, एक मैच भी नहीं दिया।
बिल्कुल।
और के राहुल को जल्दी दे दिया, पर के राहुल वो डिजर्व करते थे।
बिल्कुल। और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस भी किया था उन्होंने। प्रैक्टिस मैच में उन्होंने एक सेंचुरी भी मारा था और वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल के पहले भी जो प्रैक्टिस मैच हुआ था इंडिया का, उसमें भी उन्होंने एक सेंचुरी मारी थी के राहुल ने।
देखिए, वो के राहुल ने वो सेंचुरी प्रैक्टिस मैच में मारना थोड़ा आसान भी लगता है मेरे को।
लेकिन वो इंडियन की टीम के ही बॉलर्स थे और एक काउंटी की और एक काउंटी के खिलाफ भी मारा था।
बिल्कुल तो ऐसा लगता देखिए के राहुल अब जब इंग्लैंड में आए थे तो वो उस फॉर्म में ही थे कि वो अब अच्छा खेलने ही वाले हैं। तो शायद से उ, उसी फॉर्म को उन्होंने कैरी किया और फ़र्स्ट और सेकंड मैच में बहुत अच्छी बैटिंग की जिससे इंडियन टीम को बहुत फ़ायदा हुआ जो सेकंड टेस्ट जीते उसमें।
बिल्कुल, लेकिन थर्ड थर्ड टेस्ट में हमने देखा कि इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आया उनसे, लेकिन चौथे टेस्ट मैच में फिर से एक बार उन्होंने स्टेप अप किया और अच्छा परफॉर्मेंस किया था उन्होंने।
बिल्कुल।
फोर्टी फाइव कुछ किया था, लेकिन बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था।
बिल्कुल। बिल्कुल फोर्टी फाइव किया पर वो भी एक अच्छा परफॉर्मेंस कह सकते हैं फोर्टी फाइव भी। और थर्ड टेस्ट की बात करें तो उतना वो खास खेले नहीं पर पूरी टीम भी उतनी खास नहीं खेली उस टेस्ट में तो।
बिल्कुल, थर्ड टेस्ट में हमने ज़्यादा किसी को अच्छा खेलते हुए नहीं देखा था। सिर्फ रोहित शर्मा दोनों इनिंग्स में अच्छे दिखे थे। पहले इनिंग्स में उन्होंने ज़्यादा रन नहीं बनाए, लेकिन बहुत बॉल खेल गए थे वो, सौ से ज़्यादा गेंद खेल गए थे। और दूसरे इनिंग्स में रोहित शर्मा ने फिफ्टी नाइन कुछ किया, फिर चेतेश्वर पुजारा ने नाइन्टी वन और कोहली ने भी फिफ्टी फाइव। तो उससे थोड़ा अच्छा कॉन्फिडेंस मिला, बूस्ट मिला इंडियन टीम को, बैटिंग को। और फिर जाके ओवर टेस्ट में बहुत अच्छी बैटिंग की दूसरे इनिंग्स में। पहले इनिंग्स भी उनकी इतनी अच्छी गई नहीं थी, वन नाइन्टी वन ही किए थे। फिर दूसरे इनिंग्स में उन्होंने नाइन्टी नाइन्टी नाइन रन की लड़ लीड भी दे दी थी इंग्लैंड टीम ने, लेकिन फिर भी उन्होंने बहुत बड़ा टारगेट दे दिया, शायद थ्री सिक्सटी एट कुछ ऐसा टारगेट दे दिया और जीत गए इंडियन टीम आखिर में जाके।
बिल्कुल, बहुत अच्छी खेली थी।
आपको क्या लगता है बुमराह को रेस्ट देना चाहिए अब थोड़ा? क्योंकि वो चार टेस्ट लगातार खेलते आ रहे हैं और मुंबई इंडियंस को अब सात सात मैच अब बाकी है तो सातों के सातों मैच क्या खेल पाएंगे वो?
देखिए, मुंबई इंडियंस को ही रेस्ट देना पड़ेगा अब।
और उसके बाद भी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जल्दी स्टार्ट होने वाला है।
मेरे को शायद से लास्ट मैच में शायद से इंडियन टीम ही रिक्वेस्ट कर सकते हैं मुंबई इंडियंस को। वो इधर दिखेगा नहीं हमें, पर वो बात कर सकते हैं कि लास्ट मैच के लिए उनको ब्रेक दे दे, ऐसा कह सकते हैं वो।
कह सकते हैं, लेकिन हमने I P L two thousand twenty में भी हमने देखा था कि एक मैच में उनको रेस्ट दिया था, उनको और ट्रेंट बोल्ट को और धवल कुलकर्णी और बाकी जो बेंच में थे उनको लाया था और हार भी गए थे Indian Mumbai Indians team S R H के सामने था वो।
फाइनल नहीं है। बिल्कुल एंड कर देना है,
करते तो एंड करते स्ट्रीम
कर देते।
और लाइक करिए और शेयर करिए वीडियो को और कमेंट में बताना कि आपको क्या लगता है कि इंडियन टीम डिज़र्व करती है ये सीरीज़ या ड्रॉ होनी चाहिए ये सीरीज़। और सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और Instagram और Twitter पे भी हमें फॉलो करिए जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और थैंक यू.
Thank you.